रीता त्रिपुरी, सर मेरा दिल कहता है ये सब छोड़ दूं, किसी काम में अब मन नहीं लगता, फिर फैमिली के फिर फैमिली के सोचती हूँ कुछ भी ठीक नहीं कर पा रही हूँ, ना खुद को संभाल पा रही हूँ और ना घर, क्या करूँ, कहीं से कुछ समझ नहीं। रीता, हम सबकी लाइफ में जो है बहुत चैलेंजेस हैं, आपके ही नहीं सभी की लाइफ में जो है ये इश्यूज हैं। जिस तरह से आप सोचते हो सभी सोचते हैं कि यहाँ ये सब कुछ जो है छोड़ दूं, मैं छोड़ दूं और कहीं चले जाऊं। लेकिन थोड़ा सा अपने आप से पूछना कि छोड़ के जाओगे कहाँ पे, जाने के लिए जगह कहाँ है, और जहां जाओगे वहां पे जो है प्रॉब्लम्स होंगी, जहां पर भी जाओगे इश्यूज वहां पे भी होंगे, वहां पे भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी, वहां पे भी लोगों के साथ झगड़े होंगे, वहां पे भी कुछ ना कुछ होगा। उसके पीछे कारण ये है क्योंकि जा तो तुम ही रही हो ना, क्योंकि अगर तुम बदल जाओगे तो तुम्हारा एनवायरनमेंट भी बदल जाता है उसके साथ साथ। इसलिए कहीं कुछ जाने से तो कुछ नहीं होने वाला। यहाँ जो है, जहां पे तुम हो, जब तुम पूरी तरह से हो जाती हो, वहां पे चीजें जो है, जब एक स्वीकार भाव भीतर आ जाता है, जब तुम लड़ नहीं रही होती, जब तुम उसके अन्यथा कुछ नहीं चाह रही होती, तो चीजें जो है बदलनी शुरू हो जाती हैं। तो मैं ये समझता हूं कि मन, ये जो तुम बोलती हो कि मन नहीं लगता, अब जो है थोड़ा सा भीतर की तरफ जो है अपने मन को मोड़ो, अब थोड़ा भीतर की दुनिया में थोड़ा सा प्रवेश करो। बाहर जो है अच्छा है, मन नहीं लग रहा, आप कुछ जो है कुछ नया ट्राई करो अपनी लाइफ में। और एक बारी जो है जब भीतर से अगर तुम्हारा कभी मन लग गया, फिर वहां पे मन जो है कभी भरता नहीं है। जितना मन को दे दो, जितना भी दे दो, वो कम पड़ता है। बाहर की दुनिया में जो है मन जो है आज नहीं कल जो है मन भर ही जाएगा, लेकिन जब भीतर की दुनिया में जब हम प्रवेश करते हैं तो मन जो है उसकी, हम एक ऐसी स्थिति में आ जाते हैं जहां पे मन, मन ही गायब हो जाता है। तब एक ऐसी स्थिति बनती है कि मन सच में भर जाता है, और जब मन भर जाता है तो मन पूरा हो जाता है तुम्हारा, और उसी वक्त तुम्हारा संसार भी पूरा हो जाता है। तो अपॉर्चु-, देखो प्रॉब्लम्स रहेंगी, इश्यूज रहेंगे, ये सब कुछ, ये प्रॉब्लम्स जो हैं जो तुम्हारी लाइफ में चल रही हैं वो भी चलती रहेंगी, लेकिन जब तुम अपने भीतर जब तुम जुड़ जाती हो, एक स्टेबिलिटी तुम्हारे अंदर आ जाती है, बाहर की प्रॉब्लम्स वहीं रहती हैं, तुम उसके साथ डील करती हो, लेकिन अब तुम्हें जो है वो प्रॉब्लम्स जो है तंग नहीं करती, कि तब अब तुम्हें जो है वो तिलमिला नहीं देती, अब तुम उनको स्वीकार करती हो और तुम अपनी तरफ से जो बेस्ट कर सकती हो वो तुम करोगी। और इसलिए इस चीज़ को समझ लेती हो कि कहीं जाने से तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, कहीं अगर सच में जाना है तो अपने भीतर जाना है, वहाँ पे तुम्हें जो है असली सोल्यूशन मिलेगा, वहाँ पे तुम्हें असली शांति मिलेगी, वहाँ पे तुम्हें असली ज्ञान की जो है तुम्हारा जो प्रकाश है वहाँ पे वो खुलेगा। तो इस चीज़ को याद रखोगी तो इश्यूज नहीं होंगे रीता। रीता।